हेलो दोस्तों, कैसे आप लोग? आशा करता हूँ अच्छे ही होंगे। अभी अभी दोस्तों एक अपडेट आई है RRB गुवाहाटी के वेबसाइट पर group d से रिलेटेड। उन्होंने बताया है कि जो रूल्स हैं नॉर्मलाइजेशन के वो सारे क्लैरिफाई किए हैं जो पहले भी बताए गए थे नोटिफिकेशन के टाइम पे। तो उन्होंने शायद रिज़ल्ट से पहले एक बार दोबारा से क्लियर किया है ताकि बच्चों के मन में बाद में कोई संशय ना आए। उन्होंने ये भी बताया कि जो परसेंटाइल स्कोर है वो कैसे बनेगा। आप देखिए, पढ़ लेते हैं इसे क्या है। Detail centralise notice number RRC zero one दो हज़ार उन्नीस, ये लेवल वन के लिए। डायरेक्ट एट पॉइंट में पढ़ता हूँ। In order to finalise merit based on percentile as mention above, it is necessary to include only those candidate in the merit who have secured minimum percentage of marks eligible for various category. अब इसमें यह कहा गया है कि जो रिज़ल्ट होगा वो परसेंटाइल बेसिस पे बनेगा, लेकिन उन्हीं बच्चों को इंक्लूड किया जाएगा जो जनरल में 40 परसेंट से अबव हैं, ईडब्ल्यूएस में 40 परसेंट से अबव हैं, ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर में 30 परसेंट। मतलब अगर आपके विदाउट नॉर्मलाइजेशन, मतलब परसेंटाइल स्कोर नहीं, जो परसेंटेज स्कोर है वो 100 में से अगर 40 यूआर का आ रहा है तो आपको इंक्लूड किया जाएगा मेरिट लिस्ट में, वरना आपकी मेरिट नहीं बनेगी, चाहे आपकी हार्ड शिफ्ट हो या आसान शिफ्ट हो। Short listing candidate of various stages shall be based on normalised marks obtained by them whenever CBT is included in multiple session for the same syllabus. और जो नॉर्मलाइज स्कोर होगा उस पे ही क्या किया जाएगा, मेरिट लिस्ट डिसाइड की जाएगी, जो अलग-अलग सेशन के द्वारा सेम सिलेबस रख के जो सीबीटी कंडक्ट कराया गया है। अब पॉइंट नाइन देख लीजिए। For the percentile score for each candidate will be converted into normalise mark by interpolation of raw marks into base shift. अब क्या होगा, जो भी मैथमेटिकल फार्मूला पहले दिया गया है उसमें एक बेस शिफ्ट रखी जाएगी और उस हिसाब से क्या है आपके मार्क्स डिसाइड किए जाएंगे। और जो सीसीए के कैंडिडेट हैं उनकी वेटेज अलग, जो सीसीए के मार्क्स हैं उन पे डिसाइड की जाएगी। बेस शिफ्ट जो है for the above purpose is defined as shift having highest mean. अब बेस शिफ्ट कौन सी होगी? बेस शिफ्ट वो होगी जिस शिफ्ट के हाईएस्ट मीन मतलब एवरेज सबसे ज़्यादा होगा among all shift of CBT which a condition that it present candidate count above should be 70% or more than the average shift of all shift. In case of highest mean of two shift is same, then shift having highest individual marks shall be consider as base shift. अब मान लो कोई दो बेस शिफ्ट के सेम मार्क्स हो जाते हैं तो कौन सी बेस शिफ्ट रखी जाएगी, उसके जिसके बच्चे ज़्यादा मार्क्स लेके आए, मतलब ज़्यादा वहाँ पे इंडिविजुअल के मार्क्स ज़्यादा आ रहे हैं उसको बेस शिफ्ट रखा जाएगा। मतलब इंडिविजुअल कैंडिडेट के मार्क्स ज़्यादा आ रहे हैं, ज़्यादा कैंडिडेट हैं वहाँ पे, उसको बेस शिफ्ट रखा जाएगा। तो ऐसे करके आपका ये उन्होंने पहले ही बता दिया है कि भाई नॉर्मलाइज स्कोर कैसे होगा, परसेंटाइल बेसिस पे होगा, और मिनिमम जो उन्होंने बताया था फोर्टी परसेंट होना चाहिए क्राइटेरिया यूआर के लिए, ओबीसी एससी एसटी के लिए अलग अलग है, उतना अगर आप फुलफिल करेंगे परसेंटेज में तब आपकी मेरिट परसेंटाइल में बनेगी, वरना नहीं बनेगी। अब लग रहा है दोस्तों कि हो सकता है कि रिज़ल्ट आ जाए, और कल एक कैंपेन भी चलाया जा रहा है यूट्यूब पे, तो आप बढ़ चढ़ के भाग लें रिज़ल्ट के लिए। Thank you very much. आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत, और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें।